हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news.
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त आसिफ सिद्दीकी। आज हम फिर हाजिर हैं करियर मार्गदर्शन लेकर। करियर मार्गदर्शन में हमने आपसे बात की थी, आप अपने सवाल भेजिए, उनके जवाब देंगे कर्मवीर विद्यापीठ के प्राचार्य श्री संदीप भट्ट सर। आज संदीप भट्ट सर हमारे बीच में मौजूद हैं, लेकिन वो सवाल के जवाब दें उससे पहले हम सर से ये पूछना चाहेंगे कि कोरोना काल में जिन लोगों की नौकरियां गई हैं या लोग जो लोग कोरोना काल में नौकरियां ढूंढ रहे हैं वो किस तरह के प्रयास करें ताकि उन्हें बेहतर रोज़गार मिल सके। सर
नमस्कार आसिफ जी, ये बहुत सही आ, सवाल आपने पूछा है, बहुत सही बात आपने रखी है कि कोरोना के बाद में बहुत से लोग नौकरियां बदल रहे हैं या बहुत से लोगों की नौकरियां गई हैं और बहुत से ऐसे नौजवान साथी भी हैं कि जो रोज़गार तलाश रहे हैं। तो कुछ आज हम इस कार्यक्रम में इसी तरह की बातें करेंगे कि बेहतर जॉब और अच्छा करियर कैसे बना सकें, क्या आसान सी टेक्निक है जिनसे हम एक अच्छा करियर बना सकते हैं, अच्छी जॉब पा सकते हैं। तो देखिए आसिफ जी, कई बार हमने ये देखा है व्यवहार में ऐसा होता है कि आ, कोई स्टूडेंट बहुत अच्छा पढ़ा लिखा है, अच्छा डिग्रीधारी है, अच्छी क्वालिफिकेशन उसके पास है, सारी चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन उस सब के बावजूद उसका करियर उसका मन माफिक नहीं उसको मिल पाता है। तो इसकी कुछ बातें हैं जिस पर आज हम चर्चा करेंगे कि क्या कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो कोई स्टूडेंट डिग्री पाने के बाद में ध्यान रखे अपना करियर शुरू करते वक्त, तो वो एक अच्छा मुकाम अपने करियर में हासिल कर सकता है, एक अच्छी जॉब पा सकता है। उसके लिए कुछ बुनियादी बातें हैं, जैसे कि आप कोरोना के बाद कोरोना के इस अवसर को ही ले लें तो अब हमारे पास में जॉब के पूरे तरीके बहुत से बदल रहे हैं।
जी
तो सबसे पहली बात तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि आप मौजूदा विकल्पों पर ध्यान रखें कि आपके पास में जॉब के कौन-कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं।
जी
आपके पास में मान लीजिए आपने इंजीनियरिंग की डिग्री ली है, आपने बीटेक किया है, बीई किया है या आपने बीबीए किया है, तो अब कुछ नए जॉब्स भी आ, आपके लिए अवेलेबल हैं या नए दरवाजे आपके लिए खुले, लीक से हट करके रिमोट जॉब्स अब ज़्यादा आ रहे हैं, होम बेस्ड जॉब अब आएंगे।
लीक लीक से हटकर लीक से हटकर जाने का प्रयास
तो इस तरह के माहौल में आपको जितने विकल्प आपके पास में मौजूद हैं उन विकल्पों को भी खुला रखना है, उन विकल्पों को लगातार तलाशते रहना है कि मेरे लिए मैंने अगर डिग्री की है तो इसके बाद अब कौन से नए रास्ते खुल रहे हैं। तो सारे विकल्पों पर आप गौर करें, उनको एनालाइज करें और उसके बाद में जो बेस्ट ऑप्शन है, बेस्ट विकल्प है आपके पास में, उसको अपने लिए उस पर आगे बढ़ें। एक बात तो ये है। दूसरी बात, हमने ये देखा है कि कई बार विद्यार्थियों में या स्टूडेंट्स में या जो जॉब के लिए एस्पायरेंट्स हैं उनमें कम्युनिकेशन स्किल्स की बहुत कमी होती है।
जी सर
वो हो सकता है कि उसने बहुत ही हाई क्वालिफिकेशन हो, लेकिन जब वो कम्युनिकेट करते हैं अपने ऑडियंस से या अपने मार्केट में जब उनको लोगों से बात करनी होती है, अपने क्लाइंट से, हाँ कोई भी चीज़ प्रेजेंट करनी हो, खुद को प्रेजेंट करना है, अपनी कंपनी के बारे में कोई प्रेजेंटेशन देना है, तो उनका अच्छा कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं होता है।
प्रेजेंट करना होता है, खुद को प्रेजेंट करना होता है
तो कई बार वो कंपनियां इस चीज़ को बहुत तवज्जो देती हैं कि आप अगर नौकरी के लिए आए हैं तो आपका कम्युनिकेशन स्किल्स क्या है, क्योंकि आप आज के दौर में कहीं भी नौकरी करते हैं तो टीम वर्क होता है किसी भी संस्था में काम करना है, और अगर टीम का मेंबर कम्युनिकेशन में कमज़ोर है तो टीम जो है अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाती। इसलिए कम्युनिकेशन स्किल्स भी अच्छी होनी चाहिए। तो जब हम नौकरी के लिए जा रहे हैं, हम किसी अपना नया रोज़गार शुरू करने जा रहे हैं, तो हमारा कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत अच्छा होना चाहिए। देखिए, ये सिर्फ नौकरी तक की बात नहीं है। दरअसल आपको अगर अपना स्वयं का काम भी करना है, एंटरप्रेन्योर भी आप बन रहे हैं, तो वहाँ भी आपको एक अच्छा कम्युनिकेशन स्किल्स होना बहुत ज़रूरी है। तो कम्युनिकेशन स्किल्स भी आपके पास में अच्छी होनी ज़रूरी है। तीसरी और जो ज़रूरी बात है वो है नेगोशिएशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। नेगोशिएशन स्किल्स का मतलब है कि जैसे मान लीजिए आप नौकरी करने जा रहे हैं, आपने इंटरव्यू दिया, वहाँ एचआर के लोग आपसे पूछते हैं कि भाई हम आपको क्यों लें, इस फला फला जॉब के लिए आप क्यों सुटेबल हो, why you are a most suitable candidate for this particular job. So वहाँ आपको एक्सप्लेन करना है कि अपनी सुटेबिलिटी, अपनी उपयोगिता, कि मैं कंपनी के लिए इस तरह से उपयोगी हो सकता हूँ अगर आप मुझे इस कम, इस पद के लिए सेलेक्ट कर लेते हैं। तो वहाँ नेगोशिएट करना होता है हर चीज़ पर। आपको अपनी क्वालिफिकेशन भी बतानी पड़ेगी, अपनी सुटेबिलिटी भी बतानी पड़ेगी। साथ ही साथ जब सैलरी की बात आएगी, आपसे कंपनियां पूछती हैं कि भाई आप क्या सैलरी होगी, हमारा ये जो पैकेज है, प्राइवेट सेक्टर में तो इस तरह की बातें हैं ही हैं, सरकारी में ऐसा नहीं होता है। लेकिन सरकारी क्षेत्र में भी जब आप साक्षात्कार देते हैं, इंटरव्यू देते हैं, तो वहाँ आपसे जो नियोक्ता है वो पूछता है कि भाई हम आपको क्यों लें, कई बार आपको लिख के बताना पड़ता है। तो कम्युनिकेशन स्किल्स भी काम आएगी, साथ में आपकी नेगोशिएशन स्किल्स भी काम आएगी, आपको अपनी सुटेबिलिटी बतानी पड़ेगी। एक
इसके लिए ज़रूरी ये है कि पहले अपना होमवर्क करें, वो अच्छे से होमवर्क करें, खूब पढ़े भी, अखबार पढ़ें, मैगजीन्स पढ़ें, इन सारी जो पढ़ने वाली जिनकी आदत है वो लोग कहीं भी फेल नहीं होते शायद।
बहुत सही बात है, बिल्कुल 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 आपने सही कहा। आपको अगर आपका होमवर्क अच्छा है तो ही जाकर के आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे इंटरव्यू में भी। और हमने तो ये भी देखा है आसिफ जी के कई बार विद्यार्थी वो अपना बेसिक जो चीज़ है मैं बताऊं आपको, अपना रिज्यूम बनाते भी नहीं आता है।
सही बात
अगर वो अपना सीवी बनाता है तो सीवी में भी आपकी उन चीज़ों को हाईलाइट करें जो आपकी स्ट्रेंथ हैं, साथ ही साथ अपनी ईमानदारी से अपनी वीकनेस भी उसमें रखें, क्योंकि नियोक्ता जानना चाहता है कि जो हमारे लिए ये जिसका इंटरव्यू हम ले रहे हैं उसके क्या पॉजिटिव चीज़ें हैं, क्या उसमें कमजोरियां हैं, सो that वो आपको फिट कर सके अपनी संस्था में।
जी।
तो आपको ईमानदारी रखनी, ईमानदारी का भाव बढ़।
मुझे नहीं लगता मुझे नहीं लगता था कि किसी ने आज तक अपने रिज्यूम में अपनी कमजोरियां लेकर के दी होगी।
नहीं, आजकल कम आजकल कमजोरी पर भी बहुत ध्यान देते हैं। आपको बताना पड़ता है कि भाई मेरे पास ये स्किल नहीं है, अगर नहीं है तो कंपनी आपको इस तरह के संसाधन मुहैया कराती है कि आपकी उस वीकनेस को भी, हाँ ट्रेनिंग्स, एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
ये ट्रेनिंग भी आपको ट्रेनिंग भी करवा सकती है, सही है जी।
तो आपको ईमानदारी रखनी चाहिए, क्योंकि देखिए जिसके साथ आप अपना करियर शुरू करने जा रहे हैं उसको ईमानदारी से आपके बारे में सारी चीज़ें पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके बीच और संस्था के बीच एक ट्रस्ट का बॉन्ड बनेगा तो आप लंबे समय तक अपने करियर को वहाँ चला पाएंगे। अदरवाइज फिर झूठ पर अगर आप बुनियाद रखेंगे करियर की तो थोड़ा मुश्किल होता है। तो कम्युनिकेशन स्किल्स, नेगोशिएशन स्किल्स,
हाँ, मतलब नियोक्ता के लिए भी आप फ़ायदेमंद हो सकें, मतलब पूरे पूरे प्रयास तो यही होने चाहिए। हम सिर्फ अपने लिए नौकरी ढूँढने जाते हैं, लेकिन हमें ये भी सोचना चाहिए कि हम जहाँ जा रहे हैं, हमारा जो नियोक्ता है, हम उसके लिए कितने लाभप्रद हैं।
देखिए, कई बार आदमी अपने बारे में बहुत बड़ा चढ़ा करके बताता है कि मेरे को फला रिसर्च आता है, फला मेरी स्किल्स है।
जी। जी।
जैसे आप अपनी स्किल्स के बारे में बताते हैं, कैंडिडेट अक्सर अपने सीवी में बहुत बड़ा चढ़ा करके बातें रख देते हैं।
जी जी।
सपोज कीजिए कि आप सेलेक्ट भी हो गए, लेकिन उसके बाद जब नेक्स्ट डे से आपको टास्क दिया जाएगा तो आप परफॉर्म नहीं कर पाएंगे।
बिल्कुल।
नतीजा क्या होगा, लगातार निजी क्षेत्र में या किसी भी आज के प्रतिस्पर्धा वाले दौर में जो एम्प्लॉई है उनके हमेशा मूल्यांकन होता रहता है।
जी।
तो इवेल्युएशन के दौर में आप हमेशा पिछड़ेंगे अगर आपने अपने बारे में बढ़ा चढ़ा करके बातें बताई है और आप उनको प्रूव नहीं कर पा रहे। सो ईमानदारी जरूरी है।
हाँ, कहीं ना कहीं आपकी लगातार आपकी परीक्षा लेती रहेंगी वो सारी चीज़ें जो आपने बता रखा है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 आसिफ जी, तो ये कुछ बातें थी जो आपको एक अगर नया करियर शुरू करना है। और एक चीज़ और, बदलते हुए मार्केट के हिसाब से आप अपने आप को अपडेट रखें।
जी।
कभी भी आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि मान लिया जाए आप सोशल मीडिया पर, बहुत सारी कंपनियां सोशल मीडिया के माध्यम से ही हायरिंग करती हैं आजकल के दौर में।
जी जी।
अपनी वेबसाइट पर ही बड़ी बड़ी IT companies हैं, बड़ी बड़ी मार्केटिंग की कंपनीज हैं, वो इस तरह के अखबारों में इश्तिहार देकर नौकरी के लिए नहीं एप्लीकेशंस मंगाती हैं, बल्कि वे अपनी वेबसाइट्स पर विज्ञापनों को लगाती हैं सोशल मीडिया के जरिए। आप आपके पास में फेसबुक है या आपके पास में लिंक्डइन है या आपके पास में कोई दूसरा
जी। लगभग लगभग सभी बड़ी कंपनीज ने अपने जो वेबसाइट है उसके अंदर एक जॉब वाला एक कॉलम भी बना रखा है उन्होंने।
ऑप्शन, वो तो है ही है आसिफ जी, लेकिन बहुत पर्टिकुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी वो रिक्रूटमेंट की जानकारियाँ शेयर करते हैं।
जी। जी।
सो आपको वहाँ पर भी अपडेट रहना है। इसके साथ ही साथ बहुत सारे जॉब के पोर्टल है, जैसे नौकरी डॉट कॉम है, शाइन डॉट कॉम है, टाइम्स जॉब है, ऐसे पोर्टल्स, ऐसे वेबसाइट को भी आप लगातार देखते रहें।
जी। जी।
और उसमें ये, उसमें सबसे अच्छी बात ये है, न सिर्फ उसमें नौकरियां नहीं आती हैं आसिफ जी, बल्कि मैं आपको बताऊं कि वहाँ पर एनालिसिस भी आते हैं जॉब एक्सपर्ट्स के, जो आपको बताते हैं कि आने वाले दो पाँच साल में किस तरह का करियर आप ज़्यादा बूम करेगा।
जी। जी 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 जी।
तो इस तरह के पोर्टल्स से भी अपने आप की स्किल्स को निखारते रहें, अपडेट रहें।
बिल्कुल।
तो वे कुछ बेसिक बातें हैं जिससे आप थोड़ा अपना करियर को इस्टेब्लिश बेहतर तरीके से कर सकते हैं, मेरा ख्याल है।
नमस्कारम, मैं मेघा गंगराड़े, योग प्रशिक्षक, और मैं आपके लिए लेकर आ रही हूँ एक खास कार्यक्रम, योग भगाए रोग।
बात अभी रिज्यूम की हुई, रिज्यूम में हम बात कर रहे थे, हम अपनी कमजोरी भी दें। मैं सर से पूछना चाहूँगा, सर किस तरह रिज्यूम बनाया जाए जो किसी भी कंपनी को या नियोक्ता को बहुत जल्दी आकर्षित कर सके?
हाँ आसिफ जी, ये भी एक अच्छा आपका सवाल है। दरअसल रिज्यूम कई बार लोग क्या करते हैं, बहुत हैवी कंटेंट उसमें डाल देते हैं, बहुत सारा कंटेंट डाल देते हैं। याद रखिए कि जो भी आपके रिज्यूम को पढ़ रहा है उसको आपकी इंपॉर्टेंट बातें पहले पता लगनी चाहिए कि आपके भीतर क्या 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 खूबियां हैं, क्या उसके जो जॉब है, जॉब प्रोफाइल जो है उससे मिलती जुलती खूबियां आप में हैं या नहीं है।
जी।
जब भी आप कभी किसी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये ज़रूर देखिए कि मेरे स्किल्स उस जॉब के रिक्वायरमेंट से डिज़ायर से कितने मेल खाते हैं, उन चीज़ों को हाईलाइट करते हुए रखिए। बहुत लंबा चार पाँच पेज का आप सीवी बनाएंगे तो कोई उसको देखने नहीं जा रहा है, क्योंकि उनके पास हज़ारों हज़ार एप्लीकेशंस आते हैं।
मतलब सर का स्पष्ट सा कहना यह है कि आप जिस नौकरी के लिए जा रहे हैं उसके लिए एक अलग सा रिज्यूम बनाएं।
बिल्कुल टू द पॉइंट भी बनाएं उसको, अलग से बनाएं बिल्कुल, क्योंकि क्या होता है कि सपोज कीजिए आपने मास मीडिया की पढ़ाई की है तो आप कंटेंट राइटर भी हो सकते हैं, आप सब एडिटर भी हो सकते हैं, आप जर्नलिस्ट भी हो सकते हैं।
जी। जी।
किस प्रोफाइल के इसलिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसके हिसाब से आपका सीवी होना चाहिए और वहीं उन्हीं बातों को आपको हाईलाइट करना चाहिए जो जॉब के हिसाब से डिमांड में हो।
जी।
तो सीवी को बिल्कुल आप और शॉर्ट बनाएं, क्रिस्प बनाएं, कोई बहुत सारे पन्ने पढ़ने में इंटरेस्टेड नहीं होता है। संक्षिप्तता से अपनी बात रखें, सटीकता से अपनी बात रखें, तो मेरा ख्याल है अच्छा सीवी होता है, शॉर्ट एंड स्वीट।
तो अभी हमने सीवी की बात करी। सीवी बहुत ज़रूरी चीज़ होता है किसी भी नौकरी के लिए। सबसे पहले हम जब जो अपना रिज्यूमे देते हैं उसको पढ़ने के बाद ही हमसे सवाल किए जाते हैं। तो मतलब हम जब भी अपना रिज्यूम बनाएं तो इस तरह बनाएं कि उसके हर सवाल का आपके पास जवाब होना चाहिए। दूसरा, कुछ लोगों ने सर हमसे सवाल भी किए हैं, तो हम चाहेंगे कि सवाल सवालों के जवाब भी आप उनको दें। खुशी शुक्ला हैं, इन्होंने कहा है कि मेरा ट्वेल्थ कंप्लीट हो गया है तो मुझे आगे क्या करना चाहिए, तो मैंने कंप्यूटर कोर्स भी किया है।
देखिए, बारहवीं के बाद बहुत से ऑप्शंस खुलते हैं। अगर आपका साइंस है या आर्ट्स है या कॉमर्स है, जिस भी स्ट्रीम से आपने बारहवीं किया है, तो बारहवीं के बाद आपके पास में इंटर डिसिप्लिनरी भी और आपके डिसिप्लिन में अगर आप साइंस से हैं तो जैसे बीएससी कर सकते हैं, बायो लाइफ साइंसेस से हैं तो आप बीएससी एग्रीकल्चर से कर सकते हैं या बीएससी लाइफ साइंसेस से कर सकते हैं। अगर आप जो है मैथ्स से हैं तो दूसरे आपके पास ऑप्शंस हैं, इंजीनियरिंग के ऑप्शंस हैं आपके पास में। इसके साथ ही साथ नॉन ट्रेडिशनल जो कोर्सेज हैं, मतलब जो आज के ट्रेंड में जैसे कोर्सेज हैं, डिज़ाइनिंग का है, कम्युनिकेशंस का है, मीडिया स्टडीज़ का है, आपके पास में फिल्म एंड टेलीविज़न इंस्टीट्यूट्स के कोर्सेज हैं, तो बहुत सारे कोर्सेज हैं। लेकिन आपको अपना करियर शुरू करने से पहले, चूँकि ये पहला पड़ाव है लगभग लगभग बारहवीं, तो आपको सोच समझ करके अपने इंटरेस्ट के हिसाब से आप अपने लिए कोर्स का सिलेक्शन करें।
जी। जी।
और अगर आपकी हॉबीज़ जो हैं, आपके जो इंटरेस्ट हैं, वो आपकी स्टडी से मेल खाते हैं, तो इस बात की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है कि आपका करियर भी उससे बेहतर तरीके से आप कर पाएंगे शुरू। तो आप ज़रूर जिस भी कोर्स का चुनाव करें, अपनी इंटरेस्ट और हॉबीज़ को देखते हुए उसका फाइनल चुनाव करें।
एक और सवाल है सर, यशी ने भेजा है ये। इन्होंने कहा है कि मैंने एमपी बोर्ड मैं एमपी बोर्ड का स्टूडेंट हूँ, मैंने इस साल दसवीं कंप्लीट की है, मुझे इलेवेंथ में किन सब्जेक्ट्स को लेना चाहिए?
हाँ यशी, आपने एक अच्छा सवाल पूछा है। दसवीं के बाद हमारे पास में ग्यारहवीं या बारहवीं में जब हम एडमिशन ग्यारहवीं में एडमिशन लेते हैं तो हमारे पास साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स, इस तरह के अलग अलग स्ट्रीम्स हमारे पास में खुलते हैं। तो आप भी बारहवीं में बोर्ड जो करना जा रहे हैं तो ग्यारहवीं का एडमिशन लेने से पहले ये देख लें कि आपका, आपकी रुचि किसमें है, आपका जो अब तक का परफॉर्मेंस रहा है आठवीं का, दसवीं का, आपकी ह्यूमैनिटीज़ में, सोशल साइंस में, लिटरेचर में किस तरफ आपका रुझान ज़्यादा है, तो उसको सोच करके, उसको समझते हुए सिर्फ भीड़ को कहाँ जा रही है, लोग क्या सब्जेक्ट ज़्यादा ले रहे हैं, इसके बनिस्बत आप ज़रूर इस चीज़ को तवज्जो दें कि आपकी रुचि किस विषय में है। अगर आप आर्ट्स के आपको अच्छा लगता है तो आर्ट्स पढ़ें, आपको साइंस अच्छा लगता है, आपको साइंस में कुछ करना अच्छा लगता है, लिटरेचर अच्छा लगता है, तो ये सारी चीज़ें देखते हुए आप ग्यारहवीं का निर्णय लें, क्योंकि यहीं से आपके फिर करियर की शुरुआत होने जाएगी। तो ग्यारहवीं का विषय चयन बहुत गंभीरता से उसको लें।
एक्चुअल करियर की शुरुआत यहीं से होती है। जी। अगला सवाल सर प्रियांशी शिंदे ने भेजा है। ये कहते हैं मुझे इलेवेंथ में मैथ साइंस सब्जेक्ट लेना है, लेकिन मैं ये सब्जेक्ट से कंटिन्यू नहीं करना चाहती, तो क्या मैं सब्जेक्ट चेंज कर सकती हूँ? इन्होंने मैथ से लिया था, सब्जेक्ट लिया है, तो ये अब सब्जेक्ट चेंज करना चाहती हैं।
नहीं, ये तो आपको अपने, अगर आपके परीक्षा फॉर्म भरे गए होंगे अब तक, चूँकि अकादमिक सेशन भी काफ़ी समय निकल गया, सिलेबसेस भी काफ़ी निकल गए होंगे, तो अब थोड़ा सा आपके लिए सब्जेक्ट बदलना मेरे ख्याल से मुश्किल होगा।
जी।
फिर भी आप अपनी स्कूल अथॉरिटी से बात कर सकते हैं कि क्या उन्होंने आपका जो एनरोलमेंट है, आपके परीक्षा फॉर्म तो नहीं भरे गए बोर्ड परीक्षाओं के, तो वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन हाँ, अब आपने चूँकि इतने समय ये पढ़ लिया है, लगभग स्कूल खुले हुए काफ़ी समय हो गया है, तो आपके पास ये ऑप्शन बनता है कि आप बारहवीं तो ज़रूर इससे करें, लेकिन आगे जा कर के अगर आपको साइंस या मैथ्स नहीं पढ़ना है, आपको डिज़ाइनिंग का कोर्स करना है, फोटोग्राफी का कोर्स करना है, बिजनेस मैनेजमेंट का कोर्स करना है, तो बिल्कुल आप उसके बाद स्ट्रीम चेंज कर सकते हैं। लेकिन हाल फिलहाल तो आपको तत्काल अपने स्कूल से पूछना पड़ेगा और जितनी जल्दी आप पूछेंगे उतनी ही जल्दी आप विकल्प बदल सकते हैं, अन्यथा फिर परीक्षा फॉर्म भरे गए होंगे, एनरोलमेंट हो गया होगा, तो फिर मुश्किल हो जाता है। तो बेहतर है कि आप अपने स्कूल के एडमिनिस्ट्रेशन से बात करें सब्जेक्ट बदलने के बारे में। अगर वो अलाउ करते हैं और फॉर्म नहीं भरेंगे तो मेरे ख्याल से बदला जा सकता है।
अगला सवाल सर भावना का है। ये कह रही हैं मैंने दो साल पहले बीकॉम किया था, फिर मैं आगे पीजीडीसीए करना चाहती थी पर नहीं कर पाई, तो अब मैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम भी करना चाहती हूँ, तो ये कैसे संभव हो सकेगा?
देखिए भावना जी, पीजीडीसीए का जो कोर्स है आप रेगुलर भी कर सकती हैं, आप डिस्टेंस मोड से भी कर सकती हैं, और कई यूनिवर्सिटीज़ में ये पार्ट टाइम प्रोग्राम के बतौर होता है, यानी कि तीन या चार घंटे की क्लास इसमें होती है। तो पीजीडीसीए कोर्स में आप एडमिशन लेते वक्त लेते उसके साथ ही साथ आप अपनी कॉम्पिटिटिव प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारियां भी जारी रख सकती हैं। अगर आप डिस्टेंस से करती हैं तो वहाँ तो आपके पास में जो स्टडी मटेरियल है वो घर पे ही आ जाता है आपका, और आपको सिर्फ जो है परीक्षा देने के लिए संस्थान में जाना पड़ता है। या फिर अगर आपकी थोड़ी सी कॉन्टैक्ट क्लासेस लगती हैं, एक हफ्ते की पंद्रह दिन की कॉन्टैक्ट क्लासेस भी कई बार होती हैं डिस्टेंस लर्निंग में, तो वहाँ कॉन्टैक्ट क्लासेस में आपको अपीयर होना पड़ता है, उसके बाद आपके एग्जामिनेशन होना है हो, होते हैं। तो वहाँ अगर आप डिस्टेंस से पीजीडीसीए का कोर्स करती हैं तो साथ ही साथ आप साइड में अपनी प्रतियोगिता परीक्षाओं को भी जारी रख सकती हैं, परीक्षाओं की तैयारी भी जारी रख सकती हैं। और अगर आप कहीं रेगुलर एडमिशन भी लेती हैं पीजीडीसीए में तो मेरे ख्याल है कि चार घंटे के कोर्स के बाद आपके पास में पूरे दिन में काफ़ी समय होता है जहां आप अपनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी को कंटिन्यू कर सकती हैं। तो दोनों चीज़ों को एक साथ रख करके आप समायोजन करके चल सकती हैं। ये आप पर निर्भर करता है कि पीजीडीसीए को कितना समय आप दे रही हैं और कितना समय आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को देना चाहती हैं, क्योंकि पीजीडीसीए करने के बाद भी बहुत से जॉब्स में कंप्यूटर का डिप्लोमा आजकल मांगा जाता है, तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देने के बाद भी आपको पीजीडीसीए के डिप्लोमा की ज़रूरत आपको लग सकती है, इसलिए पीजीडीसीए को भी तवज्जो दे करके आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी के साथ में कर सकती हैं।
पढ़े पढ़ सकते जी। तो ये थे आज के सवाल। सर ने हर सवाल का बहुत बढ़िया तरीके से जवाब दिया है। हाँ, अगले एपिसोड में हम क्या बात करेंगे, मैं सर से ही चाहता हूँ कि सर आप अगली बार के लिए आपके पास में कोई आइडिया है?
आसिफ जी, ट्रैवल और टूरिज्म इंडस्ट्री के हिसाब से हम देखें तो हिंदुस्तान एक बहुत ही बड़ा टूरिज़्म का डेस्टिनेशन है।
जी।
दुनिया भर से अतिथि पर्यटक हमारे यहाँ आते हैं और बहुत बड़ी इंडस्ट्री है हमारे यहाँ टूरिज़्म की, ट्रैवल एंड टूरिज़्म की। तो ट्रैवल एंड टूरिज़्म में क्या संभावनाएं हैं, किस तरह के कोर्सेज करके हम इस इंडस्ट्री में एक अच्छा करियर तलाश सकते हैं, और बल्कि हिंदुस्तान के बाहर भी ट्रैवल एंड टूरिज़्म इंडस्ट्री में अगर आप अपना करियर एस्टैब्लिश करना चाहते हैं तो इससे रिलेटेड आपके कोई सवाल हो, इसके बारे में हम आपके साथ जानकारियाँ साझा करेंगे। और कोई सवाल अगर आपका है तो ट्रैवल एंड टूरिज़्म इंडस्ट्री से रिलेटेड आप पूछ सकते हैं। आपके सवालों का स्वागत है।
तो धन्यवाद हमारे इस कार्यक्रम में बने रहने के लिए सर आपका। अगली बार हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे, हमारे साथ में होंगे Shri संदीप भट्ट sir. Thank you.
Hello friends, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news.